आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे शिक्षण योजना। इसमें सबसे पहले कलांश रहेगा। कलांश में चार कॉलम रहेंगे। पहला कॉलम है दिनांक, दूसरा है कक्षा, तीसरा है विषय और चौथा है समय। कक्षा चार विषय कलरव और समय पैंतीस से चालीस मिनट। इसमें पहली हेडिंग रहेगी लर्निंग आउटकम। बच्चे कविताओं को उचित उतार चढ़ाव प्रवाह के साथ पढ़ते हैं तथा याद की गई कविताओं को उचित हाव भाव के साथ सुनाते हैं। इसके बाद दूसरी हेडिंग इसमें रहेगी प्रकरण भक्त नीत माधुरी, ये सूरदास है। इसके पहले वीडियो में हमने कबीरदास और रहीमदास के बारे में दिया है वीडियो। इसके शिक्षण योजना, ये तीसरा पार्ट इसका है, भक्त नीत माधुरी का तीसरा पार्ट सूरदास। सीखने सिखाने की सामग्री, इसमें हमने पाठ्य पुस्तक लिया, कलरव लिया है और मोबाइल का प्रयोग कर सकते हैं। आगे है सीखने सिखाने की प्रक्रिया, गतिविधियाँ। इसमें चार कॉलम रहेंगे। पहला कॉलम है क्रम संख्या का, दूसरा है चरण, तीसरा है समय, चौथा है आकलन के तरीके। और पहली हेडिंग इसमें चरण की रहेगी सीखने की शुरुआत में। इसके लिए समय हम निर्धारित, इसमें समय निर्धारित किया गया है पाँच मिनट। प्रतिक्रिया व सहभागिता देखकर बच्चों का आकलन करेंगे। शिक्षण के शुरुआत में शिक्षक बच्चों से कुछ कवियों व उनकी रचनाओं के विषय में बच्चों से बात करेंगे। जैसे कबीरदास, सूरदास, वो सॉरी कबीरदास और रहीमदास, इनके बारे में, इनके विषय में बच्चे पढ़ भी चुके हैं, तो उनके विषय में हम बच्चों से बातचीत करेंगे। इसके बाद हम आगे देखेंगे। दूसरी हेडिंग इसमें आती है, वही चरण की दूसरी हेडिंग जो है शिक्षण के मध्य में। इसके लिए समय निर्धारित है बीस से पच्चीस मिनट। सहभागिता व प्रतिक्रिया देखकर बच्चों का आकलन किया जाएगा। शिक्षक बच्चों को बताएंगे कि आज हम लोग सूरदास के विषय में चर्चा करेंगे। सूरदास जी आगरा में, आगरा से मथुरा जाने वाली सड़क के किनारे रूनकता नामक गांव में पैदा हुए थे। इन्होंने कृष्ण लीलाओं का बड़ा सुंदर वर्णन किया है। ये कृष्ण भक्त कवियों में सर्वोपरि हैं। सूरसागर इनका प्रसिद्ध महाकाव्य है। ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि सूरसागर ने प्रसिद्ध महाकाव्य क्या है? सूरसागर है। ये बच्चों को थोड़ा सा इस पर चर्चा करनी है। इसके बाद आगे देखते हैं, शिक्षक पाठ में दी गई कविता का सस्वर वाचन करेंगे। बच्चे शिक्षक द्वारा बोली गई पंक्तियों पर उंगली रखते हुए उसे दोहराएंगे। इसके बाद शिक्षक सूरदास द्वारा लिखी गई पंक्तियों का भावार्थ बच्चों को बताएंगे। इसके बाद इसका हम भावार्थ देखते हैं। तो पहले तो कविता देख लेते हैं, कविता क्या है ये हम पुस्तक से कविता देख लेंगे। दिया है, मैया कब बढ़ेगी चोटी, किति कितनी बार मोहि दूध पियत भई, यह अजहूँ है छोटी। तू जो कहती बल की बेनी ज्यों, हुए हैं लंबी लांबी मोटी। काढ़त गुहत नुहावत जय हैं, नागिन सी भुई लोटी। काचो दूध पियावती पचि पचि, देती न माखन रोटी। सूरज चिरजीवो दो भैया हरि हलधर की जोटी। तो ये है सूरदास की पंक्तियाँ जो लिखी गई हैं। इसका हम भावार्थ देखेंगे। इसका भावार्थ है और पढ़ाते समय हम पुस्तक की सहायता से बच्चों को पढ़ाएँगे। प्रस्तुत पदांश में श्री कृष्ण अपनी माँ यशोदा से पूछते हैं कि माँ, मेरी चोटी कब बढ़ेगी? कितना समय मुझे दूध पीते हुए हो गया है? यह आज भी छोटी है। तू तो कहती है बलदाऊ जैसे लंबी और मोटी चोटी होगी। बालों को झाड़ते झाड़ते और घोते घोते, यानी माँ कहती है कि बालों को झाड़ते झाड़ते और घोते घोते बलदाऊ जैसी लंबी और मोटी चोटी तुम्हारी हो जाएगी तथा नागन की तरह ज़मीन को छूने लगेगी। यशोदा माँ श्री कृष्ण से कहती हैं, और तू मुझे, वो श्री कृष्ण जो है अपनी माँ से कहते, तू मुझे कच्चा दूध बार बार पिलाती है, लेकिन मक्खन रोटी नहीं देती खाने के लिए। सूरदास जी कहते हैं कि दोनों भाई अर्थात कृष्ण और बलदाऊ की जोड़ी दीर्घायु है। इसके बाद आगे देखते हैं इसका अगला चरण। शिक्षण के अंत में शिक्षण के इसके लिए समय निर्धारित है दस मिनट। प्रश्नोत्तर के द्वारा बच्चों का आकलन करेंगे। इसमें देखते हैं शिक्षक बच्चों से कविता के से संबंधित कुछ प्रश्न पूछेंगे। जैसे इसमें हमने एक प्रश्न लिया है, सूरदास जी की कविताओं में किसका वर्णन मिलता है? और दूसरा प्रश्न है, सूरदास जी का प्रसिद्ध महाकाव्य क्या है? और तीसरा प्रश्न हमने लिया है कि श्री कृष्ण अपनी माँ यशोदा से क्या शिकायत करते हैं? और चौथा प्रश्न लिया है, सूरदास जी का जन्म किस गाँव में हुआ था? आगे देखते हैं, उपयुक्त प्रश्नों का उत्तर प्राप्त करने में शिक्षक सभी बच्चों का कक्षा में जितने सभी बच्चों का सहयोग लेंगे। इसके आगे देखते हैं, इसमें फिर आता है श्याम पटकारी। शिक्षक बच्चों को कठिन शब्दों का अर्थ जो है, शिक्षक कठिन शब्दों का अर्थ ब्लैक बोर्ड पर लिखेंगे और छात्रों को इसे अपनी कॉपी पर लिखने को कहेंगे। अब इसमें हम देखते हैं शब्द अर्थ। अजहूँ, अजहूँ मतलब आज भी, कबही मतलब कब, बेनी मतलब चोटी, काढ़त का अर्थ है बाल झाड़ना, और गुहत, गुहत का मतलब गुहना या चोटी करना, भुई, भुई का मतलब जमीन, काचो, काचो मीन कच्चा, और पच पच का अर्थ है बार बार, चिरजीवी का मतलब है दीर्घायु, लंबी आयु, और जोटी का मतलब है जोड़ी, यहाँ जोड़ी का अर्थ है जो, जोटी का अर्थ है जोड़ी। इसके बाद आगे प्रदत्त कार्य, गृह कार्य और असाइनमेंट, इसके लिए समय निर्धारित है पाँच मिनट। शिक्षक बच्चों को घर से कठिन शब्दों का अर्थ याद करके लाने को कहेंगे। आगे अंतिम हेडिंग है, छठी हेडिंग, शिक्षक की आगामी कार्य योजना। कक्षा शिक्षण के दौरान आई कठिनाइयों, अभ्यास प्रश्न व व्याकरण संबंधी योजनाओं का निर्माण करेंगे। धन्यवाद।